Ayurveda Home Care, आपके घर का डॉक्टर, रखे आपके स्वास्थ्य का ख्याल। Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। कलौंजी एक प्रकार का बीज होता है जिसका प्रयोग कई प्रकार के पकवानों में किया जाता है। सदियों से इस काले बीज का सेवन इंडिया और आसपास के देश के निवासी करते हैं। कलौंजी एक बहुत ही अच्छी जीवन औषधि है और इसका प्रयोग 2000 वर्षों से दवाओं को बनाने में किया जा रहा है। ऐसा कहा जाता है कि कलौंजी मौत को छोड़कर हर मर्ज की दवा है। तो आज हम बात करने जा रहे हैं इसी काले बीज यानी कि कलौंजी के फायदे क्या हैं और कलौंजी से उपचार कैसे किया जाता है या कलौंजी का सेवन किस तरह से करना है तथा कलौंजी किन किन रोगों में कैसे आपको फायदा पहुंचाती है। कलौंजी के फायदे जानने से पहले आपको बता दें कि इसका सेवन कैसे कर सकते हैं। कलौंजी के बीजों का सेवन आप सीधे ही कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसमें एक छोटा चम्मच शहद के साथ मिलाकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। कलौंजी को आप पानी में उबालकर फिर छान लें और इस पानी को पिएं। ऐसे भी आप कलौंजी को ले सकते हैं। एक तरीका ये भी है कि आप कलौंजी को दूध में उबाल लें और जब दूध ठंडा हो जाए तब इसको छान कर पिएं। कलौंजी को आप मिक्सर में अच्छी तरह से ग्राइंड कर लें और पानी या दूध के साथ इसका चूर्ण सेवन कर सकते हैं। एक मॉडर्न तरीका ये भी है कि आप कलौंजी को ब्रेड, पनीर या पेस्ट्री पर छिड़क कर इसको खा सकते हैं। अब जानते हैं कलौंजी के उपयोग और उपचारों के बारे में। कलौंजी का उपचार मुहासे, त्वचा के फोड़े फुंसी और शुष्क त्वचा को दूर करने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग करने से चेहरे से दाग धब्बे मिट जाते हैं और आपकी त्वचा युवा और उज्जवल दिखाई देती है। त्वचा की चमक के लिए शहद और कलौंजी का पेस्ट बनाकर आधे घंटे के लिए अपनी त्वचा पर लगाएं, फिर इसे धो लें। मुहासों जैसी समस्या के लिए कलौंजी और सेब के सिरके को मिलाकर एक पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को प्रभावित क्षेत्र पर लगाएं और 10 से 15 मिनट के बाद धो लें। नियमित रूप से इसका उपयोग करें। शुष्क त्वचा की समस्या के लिए कलौंजी के बीज का पाउडर और तिल के तेल से बना पेस्ट इस्तेमाल करें। अच्छे परिवर्तन देखने के लिए एक सप्ताह तक उपयोग करें। आप जली हुई कलौंजी को हेयर ऑयल में मिलाकर रोजाना नियमित रूप से सिर पर मालिश करेंगे तो इससे गंजापन भी दूर हो सकता है और अगर बाल झड़ रहे हैं तो नए बाल उगाते हैं। कलौंजी का प्रयोग हृदय से संबंधित कई रोगों के इलाज के लिए भी किया जाता है। इसके इस्तेमाल के लिए एक चम्मच बकरी के दूध में आधा चम्मच कलौंजी के तेल को मिलाकर रोजाना एक हफ्ते तक पीने से हृदय मजबूत बनता है और हार्ट अटैक का खतरा भी कम हो जाता है। कान की सूजन में या बहरापन में कलौंजी के तेल को अच्छे से कदकदा लें और ठंडा होने के बाद कान में डालने से कान की सूजन दूर हो जाती है और साथ ही इससे कम सुनाई देना और बहरापन जैसे रोगों में भी फायदा मिलता है।
पेट में अगर कीड़े हैं तो 10 ग्राम कलौंजी के बीज लें और इन्हें आप तीन छोटे चम्मच शहद के साथ मिला लें। इसका आप रोजाना रात को सोते समय थोड़े दिन तक नियमित रूप से इस्तेमाल करें। इससे आपके पेट के कीड़े पूरी तरह से नष्ट हो जाते हैं। डायबिटीज से पीड़ित व्यक्तियों के लिए कलौंजी बहुत ही फायदेमंद होती है। इसका उपयोग डायबिटीज को नियंत्रित करने और उसके इलाज दोनों के लिए किया जाता है। इसका उपयोग करने के लिए एक कप काली चाय में आधा चम्मच कलौंजी के तेल को मिलाकर रोजाना सुबह और शाम पिएं। ऐसा एक महीने तक करने से आपको असर दिखाई देने लगेगा। प्रसव पीड़ा में कलौंजी का काढ़ा बनाकर सेवन करने से प्रसव की पीड़ा में आराम मिलता है। प्रसव के बाद सुबह के समय इसी काढ़े को खाली पेट दो से दस दिन के लिए मां को देना चाहिए। ये प्रसव के बाद के इन्फेक्शन से लड़ने और मां की आंतरिक प्रणाली को मजबूत करने में काम आता है। आंखों में लाली हो या फिर मोतियाबिंद या आपकी आंखों से पानी आता हो, इसके अलावा आंखों की रोशनी कम हो तो आप एक कप गाजर का रस लीजिए और लगभग आधा चम्मच कलौंजी का तेल। अब इसमें दो चम्मच शहद मिलाकर दिन भर में कम से कम दो बार इसका सेवन करें। इससे आपकी आंखों के सभी नेत्र संबंधी रोग ठीक हो जाते हैं। कलौंजी के फायदे इतने हैं कि एक एपिसोड में बताना मुश्किल है। कलौंजी के और फायदे हम अगले एपिसोड में बताएंगे, लेकिन कलौंजी का तेल कैसे बनाना है वो हम आपको अभी बताते हैं। 250 ग्राम कलौंजी पीसकर ढाई लीटर पानी में उबाल लें। उबालते उबालते जब ये केवल एक लीटर पानी रह जाए तो इसे ठंडा होने दें। पानी में गर्म करने से इसका तेल निकलकर पानी के ऊपर तैरने लगता है। अब इस तेल पर हाथ फेर कर तब तक कटोरी में पोंछें जब तक पानी के ऊपर तैरता हुआ तेल खत्म ना हो जाए। फिर इस तेल को छानकर बोतल में भर लें। क्या आप जानते थे कि कलौंजी के इतने सारे फायदे हैं? लेकिन अब तो जान गए हैं ना, तो आज से ही शुरू कर दीजिए कलौंजी का नियमित रूप से सेवन करना और रखिए अपने स्वास्थ्य का पूरा ख्याल। हमारी पूरी कोशिश है कि ऐसे ही स्वास्थ्यवर्धक नुस्खे आपको बताते रहें और आप इसका पूरा लाभ उठाते रहें। तो कीजिए सब्सक्राइब हमारा चैनल Ayurveda Home Care आज ही। धन्यवाद।